नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है, सभी सनातनी भाइयों बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है कि सात संकेत लक्षण देवता आने के। मैं आज बात कर रहा हूं दिव्य शक्तियों की। दिव्य शक्ति जिन्हें हम भगवान कह सकते हैं, आपके कुल देवी देवता कह सकते हैं, आपके पूर्वज हो सकते हैं, आप जिसे भी चाहते हैं वो आपके इष्ट हो सकते हैं। जब भी आप पूजा पाठ करते हैं उस समय बहुत सारे आपको संकेत दिखने को मिलते हैं, पर वो संकेत आपको तभी मिलेंगे जब दो बातें होंगी खासकर। एक, आप मन से करेंगे, आपके आचरण सही होगा। दूसरी बात है कि आप बहुत देर तक करेंगे तो भी आपके उसमें ऐसी चीज़ें होती हैं, संकेत मिलते हैं। इन संकेतों में कुछ संकेत आपके साथ होते हैं, आपके शरीर के साथ होते हैं, आपके आसपास होते हैं और कुछ आपसे हटकर भी होते हैं। अब कौन-कौन से ये संकेत हैं, इसके बारे में मैंने बहुत सारी वीडियो पहले भी बनाई हुई है। मैं आपको बहुत सारे संकेतों के बारे में बताऊंगा, जिसमें से सात संकेत मेन हैं, लेकिन ये मेरा आज का वीडियो सिर्फ सात संकेतों तक ही सीमित नहीं है। संकेत तो बहुत सारे होते हैं। मैं एक एक करके आपको संकेत बताता हूं, आप ध्यान से इसको सुनिएगा। जब भी आप पूजा पाठ करेंगे, सबसे पहला संकेत होता है आपके शरीर का तापमान बढ़ेगा। ये मुझे ज़्यादातर एक क्वेश्चन आया था कि गुरुजी मेरे शरीर का हीट एनर्जी जो है वो बढ़ जाती है, मेरे शरीर में गर्मी महसूस होती है। तो ये नॉर्मल एक क्रिया है। जब भी हम मंत्र का उच्चारण करते हैं तो उस देवी देवता की शक्ति उस मंत्र के अंदर में होती है, उस मंत्र के अंदर उस देवी देवता की शक्ति होती है। और वैसे भी आप कभी भी देवी देवता को सिद्ध नहीं करते हैं, आप किसको सिद्ध करते हैं? उन मंत्रों को। और मंत्रों के अधीन देवी देवता होते हैं, आप उन्हें अपने अधीन नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो पराशक्ति है। वो खुश होकर आपके जप तप से ही आपको दर्शन देगी, आपके कार्यों को सिद्ध करेगी। तो वो सबसे बड़ा तरीका होता है मंत्रों के द्वारा। पहले समय में भी आप देखते थे, आपने बहुत सारे टीवी सीरियल में भी देखा होगा, चाहे भले वो एक रील्स है, लेकिन सच्चाई यही है कि उसमें भी जब लोग मंत्रों का जाप करते थे या बहुत समय तक तपस्या करते थे तो ही प्रसन्न होते थे। तो ये एक निरंतर चलने वाला क्रम होता है sadhna भी, इसमें कोई शक नहीं है। तो मंत्रों के अधीन देवी देवता हैं और आप उन्हें आसानी से इन मंत्रों के द्वारा मना सकते हैं। तो सबसे पहले जो लक्षण मैंने आपको बताया है वो यही है कि आपके शरीर का तापमान बढ़ेगा। दूसरी बात, आपके पूजा के दीपक में फूल बनेगा, तरह तरह की आकृति बनेगी, आपको नींद आएगी, आपको झपकी आ सकती है, आपको जम्हाई आ सकती है, आपके सर में दर्द होगा और खासकर कि माथे के बीचों बीच दर्द होगा, जहां पर आज्ञा चक्र है वहां पर दर्द होगा। आपके शरीर में कई जगह में दर्द होगा, इसके बारे में मैंने बहुत जगह बताया हुआ है, ठीक है। दूसरी बात, आपकी आंखें बार-बार ब्रह्म मुहूर्त में खुलेंगी। ब्रह्म मुहूर्त चार से साढ़े पाँच बजे के बीच का समय है, बाय डिफॉल्ट ये समय होता है। तो इस समय में आपकी आंख खुलेगी, आपको किसी के होने का एहसास होगा, आपके कान में मंत्र की ध्वनि सुनाई देगी, मंदिर की घंटियां सुनाई देगी, आपको नवविवाहित वर वधु दिख सकते हैं, सांप का जोड़ा दिख सकता है, सुनहला सांप दिख सकता है, सुनहला मेढक दिख सकता है, आपके घर के आंगन में मोर आ सकता है, नारियल आपको जाते हुए दिख सकता है, किसान आपको दिख सकता है फसल ले जाते हुए, इंद्रधनुष आपको दिखते हैं। सपने में आप देवी देवता से बात करते हैं, आप पितरों से बात करते हैं, आपके पितृ प्रसन्न रहते हैं। आप कोई फंक्शन, त्योहार, कोई बहुत बड़ा बर्थडे पार्टी, शादी विवाह समारोह, इसको आप सपने में देखते हैं। आपके घर में गाय आने लगती है जो कभी आपके दरवाजे पर भी नहीं आती थी, वो रमाती है। कोई भिखारी आपके दरवाजे में सड़न आता है, एकदम से गायब हो जाता है। तो ऐसे बहुत सारे लक्षण आपको देखने को मिलते हैं। और ये लक्षण जो मैंने बताए हैं, इसमें लक्षण कुछ बाहर के भी हैं, कुछ आपके शरीर के साथ भी हैं।
बहुत से लोगों के आपके रोंगटे खड़े होते हैं, ये आपके शरीर के साथ होता है, आपके सर में दर्द होता है, आपके रीढ़ के हड्डी के पीछे दर्द होता है, अलथी पलथी मारते हैं, आसन में दर्द होता है, आपके कंठ में सरस्वती विराजमान हो जाती है, आप जो बोलते हैं वो होने लगता है, पूर्व आभास आपको होने लगता है। इतनी सारी चीजें आपके साथ होती हैं, जिस पे भी आप हाथ रखोगे वो सही हो जाएगा। तो इस तरीके के बहुत सारे और भी लक्षण होते हैं जो आपको देखने को मिलते हैं। बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस मार्ग में होंगे, उन्हें समझ में आ रहा होगा, और बाकी बहुत से ऐसे लोग भी हैं जो गंदे गंदे comment करते हैं, जिन्हें अध्यात्म का आ भी नहीं पता है। वो आके इस वीडियो में आके वाहियात, बेकार, भग, पता नहीं क्या क्या लिखते हैं। वो कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर हम उसका जवाब दे देंगे तो वो फिर बताने लग जाते हैं कि आप एक गुरु हैं, आप सनातन हैं, ढोंग कर रहे हैं, पता नहीं क्या क्या। मतलब ये जो अधिकार होता है वो उटपटांग लिखने वालों को हो सकता है, दूसरा कुछ नहीं कह सकता है। तो ऐसे मूर्ख बहुत ज़्यादा भरे हुए हैं, उनके लिए मैं ये वीडियो बनाता भी नहीं हूँ। जो समझने वाले होते हैं, जो समझदार होते हैं, वैसे भी हर इंसान कोई भी हो वो किसी हज़ारों को खुश नहीं कर सकता है। ये तो एक छलनी जैसी चीज़ है, सही इंसान के पास छन कर पहुंच जाएगी जिसके पास पहुंचना होता है, जिसको नहीं चाहिए होता है वो तो फिर बाल की खाल निकालने वाला जैसा हो गया। और इंसान तो ऐसे ऐसे भी हैं जो भगवान से भी खुश नहीं है। जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन को भी दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो की भी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुंचे और इसी तरीके से चैनल आगे बढ़ता रहेगा, प्रमोट होता रहेगा। जो मेरे साथ पहले से हैं वो लोग यूं ही अपना प्यार और साथ बनाए रखिएगा, ऐसे ही आपको अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेगी। अभी के लिए आप सब लोग खुश रहें, स्वस्थ रहें और महाशिवरात्रि आने वाली है आठ मार्च को, आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई है। महाशिवरात्रि के दिन भगवान भोलेनाथ आपकी सभी मुराद को, सभी इच्छाओं को, सभी कामनाओं को, सभी विश को पूरी करें। हर हर mahadev. नमो नारायण, जय महाकाल, जय बगलामुखी।